एक बात धिहान रखना, हर चीज का ओपयोग positively और negatively हो सकता है, वो आप पे depend करता है, साहब, वो आप पे depend करता है, मुबाइल सबके पास होता है, कोई मुबाइल पे गलत चीजे देख रहा होता है, कोई मुबाइल पे चीजे सीख रहा होता है, जो लोग कहते हैं, कि मुबाइल में सिर्फ time waste होता है, गलत बात है, मैं आपको बता देता हूँ, मेरे मुबाइल में आज से कभी कोई game नहीं खेली, मेरे मोबाइल में इतनी गेम है, मैंने आज दे कभी कोई गेम नहीं खेली, क्योंकि मेरे को टाइम वेस लगता है, मैं कभी नहीं खेला हूँ, आप बिलीब करेंगे कि पिछले पांच-छे सालों में कभी भी टीवी, जो प्रॉपर टीवी होता है, चैनल, जैसे की जी हो गया या फिर जो भी सौनी होगे, मैंने चलाया ही नहीं, मैं वो चीजे देखता हूँ जिससे मेरी स्किल डवलप हो, मैं वो चीजे देखता हूँ जो मुझे मेरे दिमाग को भढ़ाए, मैं अब अपना समय बरबाद नहीं करता हूँ, मुबाइल मैं आपको बताता हूँ, समझ में आती है, लड़की पटालू, लड़का पटालू, या फिर मेरा कोई यो फ्रेंडशिप हो जाए, किसी से मैं चैट कर लो, किसी से बात कर लो, साहब मैंने चीज कोची ही नहीं, जंदगी में एकी बात समझी, पैसा है, तो इंसान सुरक्षिता और इसको आप नकार नहीं सकते, सच बोलिए, क्या इसे आप नकार सकते हैं, नहीं नकार सकते साहब, यह जूट बोलते हैं, जो लोग कहते हैं, आज लोग पैसे वालो की सुनते हैं, और जिनके पास पैसा है, वो साला साही गलत भी बोल रहा, तो भी लोग सुनते हैं, क्या इस सच नहीं है, क् अंसे फिर नफरत मत करिये कि पैसा वाला है पैसा वाला हम गरीब है रुकिये साहब उनकी इजद करिये उस्फा कमाया है जैसे भी मिला और आपको वहां तक पहुँचने को कि आप इजद करोगे और आप यह थाट प्रैस रखोगे वह पैसा कमाता है, मैं भी एक दिन पैसा कमाओंगा, सहाब आप पैसा कमाता होगे